नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा वृषभ राशि संजीवनी मुहूर्त, संजीवनी योग जिसको बोलते हैं, वो 22 जनवरी 2024 को पहला ही महीने में ये मुहूर्त बनने वाला है। ये मुहूर्त के अंदर 9 में से 6 ग्रह स्वग्रही जैसा फल देने वाले हैं। और जब भी ऐसा कोई मुहूर्त आता है वो बहुत सूक्ष्म संजीवनी जिसको बोलते हैं। देखिए, आपको मैं पहले बता देता हूं, यहां हिंदुस्तान के अंदर, भारत के अंदर अपने अयोध्या जी में राम मंदिर भगवान की प्राण प्रतिष्ठा मंदिर की होने वाली है। तो यहाँ जो मूर्ति रखने वाले हैं श्री भगवान की, राम जी की, तो वो मुहूर्त यहाँ 29 मतलब दोपहर के 12 बजने में, मतलब बारह ट्वेंटी नाइन, बारह, सॉरी, बारह ट्वेंटी नाइन से लेकर बारह बत्तीस, मतलब 84 सेकेंड्स का ही वो मुहूर्त है जिसको हम संजीवनी मुहूर्त बोलते हैं, संजीवनी योग बोलते हैं। तो ये 84 सेकेंड्स के अंदर वो मूर्ति को रखने वाले हैं, जो इतना भव्य मंदिर बना हुआ है। और वो मुहूर्त जिसकी इतनी अहमियत है, ये मुहूर्त के अंदर श्री राम जी की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है मंदिर में। तो 22 जनवरी को ये योग बन रहा है, जिसका लाभ अपने को भी उठाना चाहिए। अपने जितने भी व्यूअर्स भाई है वो सभी के लिए राशिवार, सभी राशि मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, इस हिसाब से ये योग में, ये मुहूर्त के अंदर आपको ऐसा कौन सी रेमेडीज, उपाय प्रयोग करना है जिससे आपको भी इसका अत्याधुनिक लाभ मिले। इतना बड़ा अवसर है जब ये चौरासी एटी फोर सेकेंड्स का ही मुहूर्त निकाला गया है उनका प्राण प्रतिष्ठा के लिए मूर्ति की, तो इतना सूक्ष्म मुहूर्त है जिसको संजीवनी नाम दिया गया है। संजीवनी मतलब जो सदैव सजीव रहता है, सदैव उसकी महिमा रहती है, सदैव उसका मूल्य रहता है, उसको संजीवनी मुहूर्त बोलते हैं। तो यहाँ ये मुहूर्त बहुत सारे सभी दुष्टों को दूर करने वाला, उस टाइम पे सभी जो दुविधा, तकलीफ, मतलब जो योग बन रहा है उस टाइम पे जो सब बाण रहते हैं, मृत्यु बाण, राज बाण, रोग बाण, फिर वायु बाण, अग्नि बाण, ऐसे पांच प्रकार के बाण आते हैं। वो पांचों बाण भी ये सूक्ष्म मुहूर्त के अंदर वो वेद होता है, मतलब वो उसमें नहीं आते हैं। मतलब वो सूक्ष्म गिन, मतलब साइंस है, गिनती है, गणित है ये, तो ये समझना बहुत कठिन होगा। लेकिन यहाँ 84 सेकंड्स जो है उसमें आपको एक रेमेडीज करनी है। वो रेमेडीज के आपसे कभी मतलब सभी दुखों का, सभी तकलीफों का अंत होगा, आपकी उन्नति प्रगति बढ़ेगी, धंधा रोजी रोटी व्यापार नौकरी जो भी आप कर रहे हैं उसमें बढ़ती होगी, उसमें कुछ न कुछ अच्छे इम्प्लीमेंट्स शुरू होने शुरू हो जाएंगे। तो ये जो सूक्ष्म मुहूर्त है उसमें क्या बहुत सारे हमें कमेंट्स आते हैं कि कुछ प्रयोग बताइए, रेमेडीज बताइए, उपाय बताइए, लेकिन जब ऐसे उपाय बताने का योग आता है तभी उसकी वैल्यू होती है। तो यहाँ मैं आपको ये उपाय रेमेडीज बता रहा हूं। Vrisabh Rashi ये करिए, करने से बहुत फायदा होगा। आपको क्या करना है, एक व्हाइट कपड़ा लेना है, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं, ये एक व्हाइट कपड़ा है, समझ लीजिए ये व्हाइट कपड़ा कॉटन का है। उसमें आपको ये कोड़ी रखनी है। ये कोड़ी जो समंदर में से निकलती है, आप किसी भी पूजा गृह की दुकान पे चले जाइए, कोड़ी बोलेंगे तो वो आपको दे देगा। ऐसी आपको कम से कम छह कौड़ी इसमें व्हाइट कपड़े में रखनी है। उसके बाद क्रिस्टल का श्री यंत्र इस टाइप का आएगा, वो भी आपको बाजार में मिल जाएगा, छोटी बड़ी साइज में आप ले सकते हो, मतलब वो कपड़े के अंदर आना चाहिए। उसको आपको ये कोड़ी के साथ अंदर रख देना है, ये श्री यंत्र को उसको सीधा रखिए। और फिर आपको अक्षत चावल जो आते हैं वो उसके ऊपर छिड़काव करना है। और फिर बाद में उसको आपको एक पेज लेना है। एक पेज में ऐसा एक प्लेन पेज ले लीजिए। ये प्लेन पेज के अंदर आपको रेड पेन से, लाल पेन से यहां श्री लिखना है। ये जो मैंने लिखा हुआ है वो यहां आपको सेंटर में लिखना है। फिर यहां एक नंबर लिख के ओम शुक्राय नमः लिखना है आपको। दूसरा नंबर लिखना है, उसमें वापस ओम शुक्राय लिखना है।
तीन नंबर लगाना है, फिर ओम शुक्राय लिखना है। चार नंबर लगाना है, ओम शुक्राय नमः। पांच नंबर लिखना है, ओम शुक्राय नंबर। छह नंबर लिखना है, ओम शुक्राय नमः। ऐसा आपको छह बार यहाँ लिखना है, यहाँ श्री लिखना है इस टाइप से। बीच में सेंटर में प्लेन कागज लीजिए या लाइनिंग वाला लीजिए, आपके ऊपर है। रेड पेन से लिखिए, ज्यादा अच्छा रहेगा। और फिर आपको ये छह जैसे हो जाते हैं, फिर आपको वो कागज को भी इसके साथ रख देना है, वो प्लेन कागज को किसके साथ, जिसमें आपने व्हाइट कपड़ा लिया है, जिसमें आपने कोड़ी रखी है, जिसमें आपने श्री यंत्र रखा हुआ है। क्रिस्टल का ले लीजिए, कोई भी कांच का भी चलेगा, लेकिन श्री यंत्र चाहिए इस टाइप का, आपको व्हाइट कलर का बाजार में मिल जाएगा। और जो कागज आपने लिखा हुआ है ओम शुक्राय नमः, उसको भी इसके अंदर आपको रख देना है। फिर आपको इसका एक इस हिसाब से ये बना के यहां से आपको पूरा उसको लाल धागे में फोल्ड कर देना है। इस टाइप से पूरा एक पॉकेट जैसा बन जाएगा, देख लीजिए आप। इसको क्या करना है अभी आपको, ये सब जो काम है, खाली ये जो लिखना है आपको पेन से, वो आपको पहले लिख देना है ओम शुक्राय नमः, और बाद में ये जो रखना है वो सब होना चाहिए 84 सेकंड के अंदर। ये 84 सेकंड के अंदर 12:29 से लेकर बारह बत्तीस, बारह बत्तीस चौरासी सेकंड का ये मुहूर्त है। तो ये मुहूर्त में आपको ज्यादा से ज्यादा मतलब 84 सेकंड, सेकंड मेन सेकंड है, तो 84 सेकंड में आपको ये कंप्लीट करना है, बारह उनतीस से लेकर बारह बत्तीस के बीच में। इन शॉर्ट ये जो टाइमिंग है उसके अंदर आपको ये काम कर देना है। क्या करना है, व्हाइट कपड़ा लेना है, उसके अंदर श्री यंत्र रखना है, फिर पांच छह कोड़ी रखनी है, फिर अक्षत चावल रखने हैं उसके अंदर, फिर जो नाम लिखा है ओम शुक्राय नमः वाला जो पेज है उसको वो अंदर रख देना है। फिर वो रखने के बाद आपको वो सीधा आपकी मंदिर में, आपकी तिजोरी में, या फिर आपके बिजनेस जहां आप बैठते हो वहां अंदर तिजोरी में रख सकते हो, या वहां कोई पूजा स्थान है तो वहां रख सकते हो। आपको हर शुक्रवार के दिन उनको धूप देना है। ये जो पॉकेट है उसको निकाल के आपको धूप देना है। उस टाइम पे भी आपको छह बार धूप देते देते ओम शुक्राय नमः, ओम शुक्राय नमः ऐसे छह बार बोल के फिर वापस उसको अपनी जगह पे रख देना है।
ये बहुत सूक्ष्म मुहूर्त है, उसका रिजल्ट आपको बहुत जबरदस्त मिलेगा, जो आपने सोचा नहीं होगा वैसा रिजल्ट मिलेगा। अच्छे काम बनते जाएंगे। जो काम आपने मन में धारण करिए कि मेरा ये काम नहीं हो रहा, तो वो काम बनने शुरू हो जाएंगे। आपको ये जो पॉकेट मैंने बताया है वो आपको आपके समझो इच्छा पूरी होने के बाद आपको उसको जल में प्रवाह कर सकते हैं शुक्रवार के दिन, या फिर आपको उसको रखना भी है तो भी रख सकते हैं काम का, उसमें कोई दुविधा ये नहीं है। और अगर आप ये मुहूर्त चुक जाते हैं, वीडियो बाद में देखते हैं, तो शुक्रवार के दिन शाम को सात से साढ़े सात के बीच शाम में ये वो प्रयोग आप कर सकते हैं, कोई भी शुक्रवार के दिन। अगर आप ये वीडियो बाद में देखते हैं, 22 जनवरी होने के बाद, तो भी आप ये प्रयोग कर सकते हैं। इसके आपको अद्भुत फायदे देखने को मिलेंगे। कोई बड़ा काम आपका होगा, कोई बड़े पैसे आएंगे, कोई बड़ा आपका सब सेटिंग होगा और आपके सभी तकलीफ, दुख दर्द सब दूर होते हुए यहाँ नजर आएंगे। देखने जाएंगे तो बहुत मामूली रेमेडीज है, लेकिन इसका पावर बहुत जबरदस्त है। इसलिए ओम शुक्राय नमः ये आपको याद रखना है, छह बार लिखना है पेज में, और ये मुहूर्त को आपको संभालना है। ये 29 से लेकर 32 मिनट तक का बस ये ध्यान रखना है। बारह उनतीस से लेकर बारह बत्तीस के बीच में 84 सेकंड का होता है, वो थोड़ा आपको नजर में रखना है। 22 जनवरी के दिन बहुत ही बढ़िया ये संजीवनी मुहूर्त है, इसका लाभ उठाइए, कुछ कीजिए, कुछ तो कीजिए, इसका रिजल्ट मिलेगा। इसमें पावर है, हम कुछ बताते हैं तो कुछ होगा तभी बोलेंगे आपको, कुछ अच्छा होगा आपका तभी इसके लिए आपको ये रेमेडीज बताते हैं। अच्छे रहो, बढ़िया रहो, खूब आगे बढ़ो।